हेलो व्यूअर्स, हम कर रहे हैं कक्षा-9वी गणित ब्रिज कोर्स और आज हम इसमें करेंगे पेज नंबर चौरासी अधिगम परीक्षण है यह बीजीय व्यंजक। चरों व अचरों और अंक गणितीय संक्रियाओं का प्रयोग करते हुए बीजीय व्यंजक प्राप्त कीजिए। तो इसमें पहला संख्याओं x तथा y के योग का आधा, ठीक है, बीजीय व्यंजक है जैसा कि हमने पेज नंबर तिरासी पे भी करे थे। तो यहाँ पे दे रखा संख्याओं x तथा y के योग का आधा, योग मतलब पहले जोड़ होगा और फिर उसका आधा करना है, तो बहुत ही आसान है। तो पहले इन दोनों का योग हो जाएगा, मतलब x धन y इसका, इसका योग हो गया, इन दोनों का योग और इसका आधा करना मतलब इसका एक बट्टा दो करना है। तो यह इस प्रकार से हम लिख सकते हैं x धन y बट्टा दो, क्योंकि एक का गुणा इन दोनों में हो जाएगा तो x धन y ही आएगा और ये बट्टा दो इसके नीचे आ जाएगा। तो यहाँ जो व्यंजक प्राप्त होगा वह है x धन y बट्टा दो। इसके बाद दूसरा है संख्याओं p तथा q के गुणनफल का आधा। तो p और q का गुणनफल चाहिए हमें, तो p गुणा q इन दोनों का गुणनफल और इसका आधा मतलब एक बटा दो कर देंगे। तो यहाँ पे जो व्यंजक बनेगा वो हो जाएगा p गुणा q बटा दो, क्योंकि एक का गुणा ऊपर हो गया और दो बट्टे में आ जाएगा, तो p गुणा q बटा दो। इसके बाद जो तीसरा है संख्या z को स्वयं उससे गुणा किया जाता है, z को स्वयं उससे गुणा किया जाता है, तो ये z है और स्वयं उससे गुणा कर रहे हैं मतलब z से ही गुणा हो जाएगा, तो z का z में गुणा हो जाएगा तो z का स्क्वायर या z का वर्ग आ जाएगा यहाँ पर। चौथा है संख्याओं a तथा b के गुणनफल में से उसके योग को घटाना। तो संख्या a तथा b के गुणनफल में से उसके योग को घटाना है, तो a और b का गुणनफल मतलब a गुणा b होगा, ठीक है, इन दोनों का गुणा और इसके गुणनफल में से उसको योग को घटाना, तो घटाना किसके, इसके योग को, मतलब इन दोनों के योग को, तो ऋण a धन b, ठीक है, तो यहाँ पर a गुणा b दोनों का गुणनफल कर दिया और इसमें से दोनों के योग को घटा दिया है। तो इस प्रकार से यह हम लिखेंगे यहाँ पर a गुणा b ऋण a धन b। इसके बाद जो अगला है दस में से y तथा z के गुणनफल को घटाना, दस में से y तथा z के गुणनफल को घटाना, तो दस में से घटाना तो दस ऋण y तथा z का गुणनफल मतलब y गुणा z, इन दोनों का गुणनफल जो होगा उसमें से दस को घटाना है। तो इस प्र-, इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं हम, ये दस का है और ये ऋण का गुणा पहले इन दोनों में होगा। इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि दस ऋण y z, इसके बाद अगला है x बराबर एक के लिए व्यंजक का मान ज्ञात कीजिए। तो x बराबर एक मानना हमें ये बात समझ लेनी चाहिए, x बराबर एक दे रखा है तो पहला दे रखा x धन चार, तो x का मान तो एक है, ठीक है, x का मान कितना एक, तो हम x की जगह एक लिख देते हैं, यहाँ पर x की जगह एक लिख दिया, धन चार बराबर ये दोनों जुड़ गए तो आ गया पांच। इसी प्रकार दूसरा दे रखा चार एक्स गुणा ऋण तीन, तो चार एक्स, तो चार एक्स का मान तो एक है तो हमने एक लिख दिया, फिर ऋण तीन, इसको और हल करेंगे तो चार का एक में गुणा करा तो चार ऋण तीन, चार में से तीन घटा दिए तो एक बचा है, तो इस प्रकार से इसका उत्तर आएगा एक। इसके बाद प्रश्न नंबर तीसरा है, एक समबाहु त्रिभुज की भुजा को ए से दर्शाया जाता है। तो समबाहु त्रिभुज भी हमें समझ होना चाहिए। समबाहु त्रिभुज वो त्रिभुज होता है जिसकी सभी भुजाएं बराबर होती है, तो उसकी भुजा को ए से दर्शाया जाता है। और हमें ये भी पता होना चाहिए कि त्रिभुज में तीन भुजाएं होती है और ये समबाहु त्रिभुज है मतलब उसकी सारी भुजाएं जो तीनों भुजाएं वो बराबर हैं, तो इसकी भुजा को ए से दर्शाया जाता है। इस समबाहु त्रिभुज के परिमाप को ए का प्रयोग करते हुए व्यक्त कीजिए। तो त्रिभुज का जो परिमाप होता है वह उसकी तीनों भुजाओं का योग होता है। तो त्रिभुज का जो परिमाप होता है, त्रिभुज का परिमाप बराबर तीन गुणा भुजा, ये समबाहु त्रिभुज का परिमाप है, तो हम यहाँ लिख देते हैं समबाहु त्रिभुज का परिमाप बराबर तीन गुणा भुजा, तो बराबर तीन और गुणा ए, तो ये हम लिख देंगे इसको तीन ए। समबाहु त्रिभुज का परिमाप जो है उसको तीन ए लिख देंगे। तो इस प्रकार से होगा। इसके बाद जो अगला है, यदि सरिता की वर्तमान आयु वाई वर्ष है, सरिता की वर्तमान आयु वाई वर्ष है, तो आज से पांच वर्ष बाद उसकी आयु क्या होगी? तो अभी तो उसकी वर्तमान आयु वाई वर्ष है, सरिता की वर्तमान आयु वाई वर्ष है, और पांच वर्ष बाद लिखेंगे इसको हल जब करेंगे तो हल सरिता की वर्तमान आयु बराबर वाई वर्ष। अब पांच वर्ष बाद उसकी आयु बराबर वाई धन पांच, उसकी वर्तमान आयु में पांच वर्ष और जुड़ जाएंगे तो उसकी आयु आ जाएगी वाई धन पांच वर्ष। तो इस प्रकार से पेज नंबर चौरासी के भी सारे प्रश्न हमने हल कर लिए हैं। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा-9वीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।